Dear student, we have to discuss education for sustainable development. हमने पहले वैल्यूज़ की बात की है, हम सेकंड पॉइंट के ऊपर हम आके बात करते हैं बच्चों के सेंसिटिव होने की। देखें, बच्चों के अंदर एक एलिमेंट पाया जाता है कि अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के अंदर वो बड़े सेंसिटिव होते हैं। इस सेंसिटिव होने की वजह से हम कुछ भी उनको सिखा सकते हैं। हम एनिमल्स के बारे में, प्लांट्स के बारे में, फ्लावर्स के बारे में, वाटर के बारे में, लैंड के बारे में, यानी मुख्तलिफ अंदाज़ों में हम उसको एक इमोशनल टच दे सकते हैं। यानी हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है हमने एक सस्टेनेबल सोसाइटी बनाना है। उसके अंदर हम जिस रोल की बात कर रहे हैं वो रोल क्या है? वो रोल है हमारा ECE का कि ECE कैसे रोल प्ले कर सकता है। हमने पहले वैल्यूज़ की बात की, अब हम इमोशंस की बात करते हैं कि बच्चों को अगर किसी चीज़ के साथ इमोशनली अटैच कर दिया जाए, इमोशनल टच दे दिया जाए, तो वो उसके साथ अटैच हो जाते हैं। ये आम तौर पे देखें, आपने आम तौर पे देखा होगा छोटे बच्चे होते हैं वो अपने खिलौने के साथ बड़े अटैच हो जाते हैं, अपनी फैमिली के साथ अटैच हो जाते हैं, अपनी चीज़ों के साथ बड़े अटैच हो जाते हैं। अगर हम वो तमाम टारगेट्स जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स हैं उनमें जो इम्पोर्टेंट फैक्टर हैं, अगर आप उनको इमोशनली अटैच कर दें, मसलन प्लांट्स के बारे में, वो पौधों के साथ उनका एक लगाव पैदा कर दें, तो दरख्तों के काटने के ख़िलाफ़ हो जाएंगे। दरख्त उगाने के ऊपर, उसके बाद उनको परवान चढ़ाना, घरों में दरख्त लगाना, इसके साथ उनकी एक इमोशनल अटैचमेंट आ जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि हम बच्चों के साथ इमोशनली जो उनकी अटैचमेंट है, अगर वो चीज़ों के साथ कर देते हैं, अगर वो जानवरों के साथ करेंगे तो जो वो जानवरों पर रहम करेंगे, वो जानवरों को बिजा बिला वजह सताएंगे नहीं, बिला वजह उनको तंग नहीं करेंगे। अगर वो किसी एनिमल को देखेंगे कि वो प्यास की वजह से या भूख के मर रहा है, तो वो इमोशनल अटैचमेंट होने की वजह से वो उसके लिए कुछ ना कुछ करने को तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से प्लांट्स के साथ अगर फ्लावर्स के साथ उसका एक इमोशनल अटैचमेंट हो जाती है, तो इसका मतलब है कि प्लांट्स के साथ जब उसके इमोशनल अटैचमेंट है, उस इमोशनल अटैचमेंट की वजह से वो ना सिर्फ प्लांट से प्यार करेगा, बल्कि प्लांट्स को कोई भी नुकसान पहुंचने लगेगा तो उसके खिलाफ रेजिस्ट करेगा।
अब देखें ना, हमने, हम कहते हैं कि जंगलात लगाएं, हम पोल्यूशन को दूर करें। अगर हम नई जनरेशन को प्लांट्स के साथ एक इमोशनल टच दे देते हैं तो आप देखें वो उनकी जो अटैचमेंट है वो जब एडल्ट हो जाएंगे, बड़े हो जाएंगे, और उनकी वो जो यादें हैं पौधों के साथ वो ग्रो अप हो जाएंगी। और ग्रोन अप होने के बाद वो क्या करेगा, अब वो उनके साथ अटैच होके खुशी महसूस करेगा। एक प्लेजर, अनफॉरगेटेबल मोमेंट्स उसके लिए बन जाएंगे जो उसने स्कूल के अंदर वो गुजारे हैं, इन्फेंसी के अंदर गुजारे हैं, जो उसने Early Childhood Education के अंदर गुजारे हैं। और ये शेप उसके अंदर डेवलप हो जाएगी कि जिस तरीके से एक बीज बड़ा होते होते एक दरख्त की शक्ल अख्तियार कर जाता है, तो इस तरह उसका जो इमोशनल अटैचमेंट है वो भी आहिस्ता आहिस्ता बड़े होते होते वो स्ट्रांग हो जाएगा। आम तौर पे बच्चे जो है ना इसको दे कॉल इट मेमोरीज, कि हमने बचपन में जो काम किए स्कूलों के अंदर जब वो पढ़ रहे होते थे तो टीचर जो एक्टिविटीज़ कराते हैं वो अपने उन दोस्तों को याद करते हैं मेमोरीज़ के तौर पे, उसके बाद उन एक्टिविटीज़ को याद करते हैं, और फिर वो उन Early Childhood Education के अंदर, अर्ली एजुकेशन के अंदर जो उनकी क्यूरियोसिटी और इंटरेस्ट होता है उसको वो याद करते हैं। अब इसकी याद क्या है, ये बुनियादी तौर पर उसका रिकॉल है। और रिकॉल क्या है कि वो जो उसकी इमोशनल अटैचमेंट है वो नेचर के साथ, वो जो उसकी इमोशनल अटैचमेंट है प्लांट्स के साथ, वो जो उसके इमोशनल अटैचमेंट है एनिमल्स के साथ, वो आहिस्ता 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 लॉन्ग टर्म उसके साथ अटैच हो गई। अब आप देखिए हमने जो गोल्स बनाए थे, हमने उन गोल्स के अंदर जो है जो सोसाइटी डेवलप करना चाहते थे, वो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी हम डेवलप करना चाहते थे, उसके अंदर जो हमने सोच देनी थी, इसका मतलब है कि इसी के अंदर पहले नंबर पे जो हमने बात की कि हमने उसकी फीलिंग्स, वैल्यूज़ के ऊपर बात की, हमने उसके ऊपर बिहेवियर की बात की। दूसरे नंबर पे हम उसके इमोशंस की बात करते हैं, हम इमोशनली उस चीज़ों को अटैच कर देते हैं। तो अब आप देखेंगे कि जब आप इमोशनली अटैच कर देंगे तो इसका मतलब है कि लॉन्ग टर्म के अंदर जो हमारी सस्टेनेबल सोसाइटी बनेगी, उस सस्टेनेबल सोसाइटी के अंदर वो इतना इमोशनल अटैच होगा कि वो उससे हट के कोई काम करने को तैयार नहीं होगा, चाहे वो कंसर्न हो एनवायरनमेंट का।
चाहे वो कंसर्न हो सोशल हो, चाहे पॉलिटिकल इंटरेस्ट हो, हम किसी भी हवाले से हम उसकी बात करेंगे तो वो तमाम की तमाम जो है ना उसकी जो रेलेवेंसी बनेगी, तमाम का तमाम वो चीज़ों के साथ उसकी जो अटैचमेंट होगी, वो जब इमोशनल अटैचमेंट होगा तो वो बुनियादी तौर पे उसके ऊपर एक सस्टेनेबल सोसाइटी का जो मेंबर होगा वो उतना ही स्ट्रांग बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि हम पहले उसको थॉट्स के साथ और दूसरे नंबर पे इमोशन के साथ हमने उसको अटैच कर दिया। अब उसकी मैं एक आपको एग्जांपल देना चाहूँगा। हम बहुत सारी एग्जांपल देते हैं। अब जैसे हम कहते हैं कि जी हमने पौधे जो हैं वो हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब हमने एक बच्चा है, उसको early childhood Education के अंदर ही हमने अगर उसको प्लांट के साथ इमोशनल अटैच कर दिया है, तो अगर किसी जगह पर दरख्तों को काटने का फैसला होगा तो वो इमोशनली इतना अटैच होगा कि वो फैसला नहीं करने देगा कि हम दरख्त को मत काटा जाए, और वो डिसीजन करेगा कि दरख्त को काटे बगैर हम किस तरीके से इसको बेहतर कर सकते हैं।